Hello everyone, देखिए अब question number 14, देखो इसमें क्या कहता है? Find the sum of the odd numbers between 0 and 50, देखो odd numbers क्या होते हैं? जो 2 से divide नहीं होते हैं, ठीक है न? तो देखो, solution में चलते हैं देखो 0 से 50 के बीच में odd numbers क्या होंगे? देखो, पहला क्या होगा? 1 होगा, अगला 3 होगा, ऐसे ही 5 भी होगा, फिर 7 होगा, फिर 9 होगा, फिर 11 होगा, ऐसे करते, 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 last जो होगा, देखो 50 से पहले, 50 तो even होगा, क्योंकि 2 से divide होता है, इससे पिछला क्या होगा? 49 होगा, तो ये 49 होगा, समझ रहे बात इधर last term क्या होगी? 49 होगी पता चब रही है कैसे? देखो न, 0 से 50 के बीच में इससे पीछे क्या होगा? 49 और इधर क्या होगा? 1, 1 odd है पहला और last में odd क्या आने वाला है? 49 odd आने वाला है तो last term 49 है समझे रहे हो यह बार, ठीक है? अब इनका sum निकालना है ठीक है? sum of that odd terms ठीक है? तो sum of odd terms जब हम निकालते हैं तो इसमें देखो हमारे पास a है given? 1 है और d कितना होगा? इसमें 3-1, 2 होगा ठीक है? और an दिया होगा है an मतलब क्या last term दिए है? last term है 49 जिसको हम क्या बोलते है? an भी बोलते है समझरों ये कहानी? ठीक तो देखो इसमें formula ये वाला लगा सकता हूँ sn का n by 2 a plus l क्योंकि last term given है a भी बता है, n नहीं बता n निकालना पड़ेगा, तो n कैसे निकलता है? an का formula क्या होता है? a plus n minus 1 d an given है हमें कितना? 49, given क्या है? मतलब हमने खुद पता लगया कितना था? 49 था, ठीक है a है 1 plus n minus 1 और d कितना है? 2 है तो ये देखो 1 इदर चला जाएगा 49 minus 1 और ये बचा n minus 1 और ये 2, तो ये हो जाएगा 2 n minus 2 और ये कितना आया है? 48 तो 48 plus में 2 हो जाएगा ये बचा 2 इदर आएगा और इदर 2 n बचा तो ये 50 है और n कितना आगया देखो? 50 by 2 कितना आगया ये? 25 तो n भी हमें पता चल गया 25 है, तो ये पता चल गया तो यहाँ formula में put करेंगे अब देखो यानि कि sum of 25 terms का होगा ये ठीक है? n है 25 a है 1 और l कितना है? 49 तो देखो 25 by 2 इंटू में 1 प्लस 49 कितना होता है? 50 और ये कितना होगा? 25 25 को 25 से multiply गाता है 25 वा स्क्वेर वो कितना होता है? 625 होता है तो इसका भी हमने answer find out कर लिया कितना है 625 है clear है simple से कोशन नहीं तो कर लोगे इनको? ओके तेंक यू